हालो दोस्तों आप सभी का सिरी सिरी किसन चूट में स्वागत हैं पुना एक बार करेंट अफेर्स लेके उपस्तित हैं और आज है 5 नौवंबर 2020 तो आए जानते हैं 5 नौवंबर 2020 से कुछ महत्पूर करेंट अफेर्स पहला प्रस्न है कि भारत के किसराज में पहली सोर उर्जा से चलने वाली मिनी ट्रेन का उदगाटन किया गया है जो मिनी ट्रेन होता है यह छोटा ट्रेन होता है मिनी ट्रेन इसका हाली में उदगाटन किया गया है केरल में कहां उदगाटन किया गया है केरल में उदगाटन किया गया है यहां के CM जो है पिनारी बिजियन पिनारी बिजियन ने इसका उदगाटन किया है कौन किया है पिनारी बिजियन ने इसका उदगाटन किया है केरल में और सौर उर्जा से चलने वाली ये ट्रेन ये सौर उर्जा से सम्बंधित कुछ और भी फ्रस्न देखते हैं जैसे सौब परतिसद सौब परतिसद सौर उर्जा से संचालित संचालित आनि सौब परतिसद सौर उर्जा से संचालित भारत का पहला सहर दिव है कौन है दिव आनि सौब परतिसद सौर उर्जा से संचालित भारत का पहला सहर कौन है दिव है आनि 100% सर उर्जा संचालित भारत का पहला रेल्बे चेसन वो है गुहाटी, पौने गुहाटी जो है वो 100% सर उर्जा से संचालित आपको क्या रेल्बे प्लेट फ़रम है। उसी तरह पुछे सौर परधिसत सौर उर्जा से संचालित भारत का पहला एयरपोर्ट जो है ओ है आप भारतिय बिमानन पार्धिकरन के द्वारा थाली में घुसरा किया गया है कि सौर परधिसत संचालित जो है वेयर पोड़ कौन बना है पंडुचेरी बना है तो इसको याद रखेंगे सो उर्जा से संबंदित है और सौर उर्जा को बहावा देने के लिए हाली में आपको उत्राखंड उत्राखंड के हमारी स्रीम जो है तिरिवेंदर सिंह रावत ने सौर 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 रोजगार देके किसके लिए तो सौर उर्जा को ब्रहावा देने के लिए अलग खेत या घरों क्या लगाए जगा आपको सौर रुजा उत्पादन करने वाला सब अस्टिम जो था अंटीना उसको लगाने के लिए शुरू किया गया था उत्राखंड सरकार के द्वारा तो आए देखते हैं आगला प्रस्ण अगला प्रस्ण है किस राज में मांसर जिल विकास स्योजना की सुरुवात किया गया तो जो आपको इजाम हुआ चार अक्टूबर को एयर फोर्स में उसमें हमने इसके पिछले आप दो देखे करेंट अफेर्स का जो आपको चार अक्टूबर को आया था और तीन पूछा गया था आपको यह प्रिवियस जो आप करेंट अफेर्स का पहले लिस्ट है एक्जाम में जाने से पहले एक बार जरू देखे जो भी प्रस्ण आया था यह करेंट अफेर्स का वह इसी से आपका मैनेज हो जाएगा आपका दो तीन वीडियो पीछे वाला भी अच्छा किया था जो आपके एक्जामों में पूछा गया था आपको 4 अक्टूबर के फर्स सेटिंग में और सकेंड सेटिंग में भी बहुत एसा प्रस्ण था जो करेंट अफेर्स का जो आपको इससे ही आपका पूरा हो जाएगा तो इसको वीडियो को देखेंगे पर जाके आपको इसको डाउनलोड कर लेंगे और इसको पुन पढ़ लेंगे एक बार तो आए देखते हैं प्रस्ना को तो किस राज में मांसर जील विकास योजना की अधार सिला रखी गई है तो यह जमू कस्मिर रखी गई है मांसर जील जो है जमू कस्मिर में यहां परियाटन को बढ़ावा देने के लिए खासकर इसको विक्सित करने के लिए इसकी उदगाटन के यहाली में जितेंदर सिंग किसने किया जितेंदर सिंग तो जितेंदर सिंग क्या है केंद्रिय मंत्री है खासकर पुर्वतर विकास मंत्री परमानु उर्जा और अंत्रिच विफाग के राज मंत्री है किया है जीते अंदर सिंग है और इनी के दवरा यह उधगाटन किया गया जमु कस्मीन में तो यह है मांसर जील जिसके विकास के लिए इसको उधगाटन किया गया खासकर परियटन के बहावा देने के लिए उसी तरह यहां डल जील है डल जील हो या बूलर जील हो जो भारत के सबसे मीठे ताजे पानी का जील है जितने जील है इसको बिक्सित करने के सरकार के दोरा योजना बनाई गई है खासकर कि यहां परेटन ज्यादा सा ज्यादा आए अब रहा बात जमू कस्मीर जो है एक केंदर सासित परदे से जो बना 31 अक्टूबर 2019 को यह बना और इससे पहले जमू कस्मीर का अपना अलग सविधान था जिसमें विशेश अधिकार दिया गया था अनुछे 370 और 35 एक ताद 35 जो है वहां के अस्थाई नगरिता के लिए था 35 तो आपको 5 अगस 2019 को इसे निरस्ट कर दिया गया जबकि 370 से भी बहुत से जो तत्थे लिखा हुआ था उसको केंसिल कर दिया गया और जमू कस्मीर जो विशेश राज देता था 370 उसे का कर दिया गया निरस्ट कर दिया और इस तरह जमू कस्मीर एक देश का क्या बन गया केंदर सासित परदेश बन गया तो प्रसना इस बाद आज पुछा हुआ था सौरी चालब शार नॉंबर को पुछा गया था कि भारत में केंदर सासित परदेशों की संक्या कितनी है तो आठ और राजे की संक्या कितनी है 28 तो भारत में 28 राज और आठ केंद्रसासित परदेश है आठ केंद्रसासित परदेश 28 क्या है राज है और इसमें देखिए जमू कस्मिर से दो बना एक जमू कस्मिर और लदाग पहले 7 था तो 9 हो गया लेकिन आपको 26 जनवरी 26 जनवरी 2020 को दादर नगर हवेली क्या है दादर नगर हवेली उसके अलावा दमन दिव दमन दिव यह दोनों को एक में ही सामिल कर दिया गया और इसकी राज़ानी कहां बना दे गई दमन तो इस रहके अंद्रसासित परदेश की संग्या कितने हो गई है आठ तो आ कुछ और परस्ट जमू कस्मिर से याद देखेंगे यहां हाली में भूमी सुधार अदनियम पारित किया गया था के अंदर सरकार के दुबारा खास कर पहले यहां पर भारत के अन्य बेक्ति जाके जमीन या घर बनाने के लिए नहीं खर सकते या उद्योग धन्दा के काम कर सकता है की जमू कस्मिर के जो उपर राजपाल है राजस्थान से याद रखेंगे राजस्थान के यहां मास पहनना अनिवार कर दिया गया है यानि इसे कनूनी परवधान दे दिया, कनूनी रूप दे दिया गया है अगर मास अप नहीं पहनते हैं तो आपर कनूनी करवाई की जाएगी तो मास्क पहाना अनुवार कर दिया गया है राजस्थान सरकार के द्वारा और पटाके और अतिस्थबादी पर क्या किया गया है पर्तिवन लगाए गया है राजस्थान सरकार के द्वारा तो इस पॉइंट को भी याद रखेंगे हिमाचल परदेश से याद रखेंगे हिमाचल परदेश के जो CM है जैराम ठाकूर कौन है? जैराम ठाकूर है और यहाँ पर नई सिक्षा निती जो 2020 में लाई गई है नई सिक्षा निती डाक्टर कस्तुरी रंगन जिसके अध्यव से तो यहाँ नई सिक्षा निती लागू करने वाला एक देश का पहला राज बनेगा आपको हिमाचल परदेश गोवा के CM जो है परमोद सावन्थ देखें CM का नाम इसलिए बता रहे है अभी कि आपके गिजाम में बहुत पुछा जा रहा है अभी तो गोवा के CM काने परमोद सावन्थ है काने परमोद सावन्थ गोवा जो है एक छेतफल के दिरिष्टी से भारत का एक छोटा राज है क्या है छोटा राज है अभी हाली में उस सिक्षा के लिए हैं डिश्टवाई यूटूब चैनल लंज किया गया था गोवा में और गोवा सरकार्द में पर्धान मंत्री समान निधी यूजना का लाब पहुंचाने के लिए जानता तक एप इंडियन पोस्ट आफीस से क्या किया था समझावता किया था और हर घर जल पहुंचाने वाला एक देश का पहला राज बन गया है कौन? गोवा और यहां पर मार्मू गोवा बंदरगा है जो पर्ययतन का बढ़ावा देता है और यह भारत का एक छोटा सा राज है तो आए देखते हैं अगला प्रसन देखि आगला प्रसन है कैनेट की किरकेट्र ने किरकेट के सभी पारूपों से स्तन्यासी वुश्रा किया सेन वार्टस ट्राइए ऐस्टेलियान के कहां के है आस्टेलिया के के किरकेटर है जो इस बार आइपेल इंडियन प्रीमियर लीग का त्यरहण सन्सकरन दिया शर्ण हो रहा है अंच लिकांग कि अमराक महीं हो रहा है और इस आई प्याद की में आप पता है कि चेने सुपर्किम जो है आपको में जो है बाहर से हार चुक और इसमें कोई आच्छा पर्वर्मस नहीं था सेन वार्षन के इसके बाद इन्हों ने एक किर्केट के सभी पारूपों से का दी दिया सन्यास दे दिया जब कि सीएस के कप्तान कौन थे अगला परस्ट यह हैं आपको सेन वर्स और यह हैं सरजनिक च्वास्त आपको सिएरी फैसर अंधिन रहें हैं सै अगला परस्ट भारत सब्सक्राथ में सारजनिक स्वास्त ऑंप आपात्रशित किया है तो सब्सक्राइब दिल्ली और दिल्ली भी भारत केजरिवाल है और यहां की याद रखेंगे यहां के उप राजपाल क्योंकि केंदर सासित परदेश में उप राजपाल होते हैं और लेप्टेंड गौवर्णर होते हैं तो यहां अनील बैजल है कौन है अनील बैजल जो है यहां के उप राजपाल है दिल्ली अभी चार्चा पर दूसर से बंदि सारी जनकारी आप लें सकते हैं इस एप गारी जो है इलेक्ट्रिक वाहन को बढ़ावा देने के लिए हां कई इलेक्ट्रिक वाहनों पर सबसीडी में का दिया गया है छूट दिया गया है क्या दिया गया है छूट दिया गया है मुंबाई जो है भारत के क्या है बितिय रजधानी है और इजर्ब बेंक अफ इंडिय पोर्जेक्ट के शुरुवात की गई थी अनंदी बिन पटिल के द्वारा जो आपको उत्तर परदेश के गोवर्नर है तो आए देखते हैं आगला प्रस्ट करता है बीत मंत्रा लें द्वारा जारीक अधिकारिक आंकरों के अनुसार नीचे दिये गए माह में जीएश्टी का सार्वाधिक संग्रा हुआ जीएश्टी कहाने कि मतलब बुट्स एंड सार्विस टेक्स कि कि गुट्स सोभीस टेक्स होता है और सुर्वीस हैं यानि बस तो यका करते हैं बस तो सेवाय करते या जो एक इनडाइक्स है क्या है इन की लैक्ट्स है आणि और 스द्र सरकार जि गया और यह जीएस्टी लागू हुआ था आपको एक जुलाई 2017 को कब लागू किया गया था एक जुलाई 2017 को देखिए यह आपको जीएस्टी और इस साल इसका सबसे ज्यादा संग्रा हुआ है अक्टूबर 2020 में कब हुआ है कोबिन 19 ने कालन बीच में सलो था लेकिन अक्ट बीत मंत्री कोनोते बीत मंत्री आने बीत मंत्राले के अधिन आता है और बीत मंत्री जो है निर्माला सीतारमन कोने निर्माला सीतारमन है तो बीत मंत्री कोने निर्माला सीतारमन है आपका बीत मंत्री और केंद्र राजियों के बीच रदसों का बटवारा करने के काम करता ह कुण करता है बैतायोग जो है एक सविधानिक सांस्ता जिसकी चार्टा सविधान के लुचे 288, किया गया है तो बीटायो किया करता है तो केंद्रा राजियों के बीच राजसों को बट्वारा करने का कॢम करता है और बीटायो जो एग YO 211 सभीधान के उठेद 284. Weinding 217. 2015 विटायों का गठन किया गया जिसका कारेकाल 2020 से शुरू होगा और 2025 तक चलेगा और 15 में बीतायों के अध्यक्ष है एन केसिंग है तो आई देखते हैं अगला प्रस्ट अगला प्रस्ट है कि वर्ल्ड वाइल फॉर्ड और नेचर दोवारा एक रिपोर्ट लाया गया है 2020 तक भारत के किस सहर में सबसे जड़ा पानी की कमी होगी और वाटर की क्या होगी कमी होगी इया 120 लौग्व की 100 सहरों को चीनित किया गया है जिते भारत के 30 सहर शामिल है है वारत सौर सामिल है 10 लिवकि पूरे दुनिया में आये जाए तो पहाले अस्थन पर सहर जो आप जो आइब वाली है जबकि भारत में सबसे ज्यादा कमी होने वाली है जैपूर उसके बाद भुपाल है और तीसरे नवर पड़ क्या है थाने है यह महाराष्ट का है भुपाल जो है आपको मदपर्दिस की राजधानी है जैपूर जो है इसे पिंग सिटी गुलाबी सिटी के नाम से जा सो तिर पनिश्वी में तो कहा चला गई थी मुंबाई से थाने के बीच आई देखते हैं अगला प्रस्ण है अगला प्रस्ण है कौन सा देश बर्स में सबसे ज़्यादा खकर नाक है हैं चक्रवाद भुनि से पर होilàं से सबसे ज़्याब हुएता है और बार क्या हो जाता है हाई-पिरेसर क्या हो जाता है तब है फ्लिस कौन से फ़्लिमपींस कॉन है फ्लिमपीन्स जो है यह से स्कार्वाभ्यान है इसके राधानी कहा है मनिला और यहां के मुद्रा क्या है पेसो है मुद्रा क्या है पेशो है 2003 में यहां चक्रवात आया था उसे पहुत से नुक्सान पहुंचाया था कहां फिलिपिन्स में फिलिपिन्स में पहुंचाया था यह याद रखेंगे फिनिपिन्स के रधानी जो मनिला वहीं पर ACI विकास बेंग का हेड क्वार्टर है यानि ADB कौने ADB यासिए यह यह ने डेवलमेंट बेंग है जिसकी अस्थापना 1966 में किया गया था और इसका उपाद्यक्ष जो है एक भारती है इसका उपाद्यक्ष पहुंण है एक भारती है जिनका नाम है असोक लावासा याद रख मनीला और एसी आई विकास बेंके का बनगे उपाध्यक्ष बनगे का बनगे उपाध्यक्ष जापान से याद रखेंगे जापान की राधानी जो है टोकियो क्या है टोकियो कि ओलंपिक खेल 2021 में जो आयोजन होगा यहीं पर टोकियो में होगा कहा होगा टोकियो में होगा यह के परधान मंत्री जो है यह कंशलिया की राधानी कहा है कैन वारा है और भारत की राधानी नहीं दिल लिया तो आए देखते हैं अगला प्रस्थ आगला प्रस्ण है कि भारत की सहाइता से किस देश में निर्मित भीम से अधर्स हायर सेकेंडी स्कूल का उध्राटन किया गया है तो यह हायर स्कूल बनाया गया है कहां नेपाल में कहां बनाया गया है नेपाल में बनाया गया और यह नेपाल में बनाया गया किसके दौरा भ कौने KP σर्μα प설ेई याद रखेएंगे KP सर्मय और यह नेपाल की रजधानी कहा है कट में जर को आपके खिजाम में भी आया हुआ है यहां के आपको राष्ट पती हैं अभी हाली में भारा सरकार ने गांधी जैन्ती के असर पर इसको 41 एम्बूलेंस और 6 इस्कूल बस दिया गया था आपको नेपाल को अभी नेपाल दोड़े पर हमारे सेना परमुक मनोज मुकूंद नर्वने गये है जहां पर नेपाल के आर्मी का जो परमुक सम्मान होता है उसी सेन को नवाजा गया है मनोज मुकूंद नर्वने काहां किस दवरे पर गये है नेपाल में नेपाल से और याद रखें काटमांडू काटमांडू में आपको सार्क का हेड़ क्वार्टर बनाया गया है सार्क जो है यह आठ देशों का समूह है यानि दसाउथ एसियान एसोसियेशन फोर रिजिनल यानि दस्याई छेतरिय सहयोग संगठन है जिसे हिंदी में हम लोग कहते हैं दक्षेस क्या कहते हैं इसे दक्षेस इसकी आज स्थापना हुई थी 8 दिसंबर 1985 पी में और इसका हेड़ क्वार्टर कहां है काटमांडू में ही है और इसमें 8 देश सामिल है जिसमें नेपाल ह आपको नेपाल, बंगलादेश, भुटान, मालदिव, सिरलांका, पकिस्तान, अफगिनिस्तान ये सब सदस देश हैं किसका सारका बंगलादेश से याद रखेंगे बंगलादेश अपने 2021 में अपने 25 सुतनता दिवस के औसर पर भारत के परधान मंत्री श्री नरेद्र को अमंत्रित किया गया है और बंगलादेश और भारत के बीज संप्रित नौ सेना अभियास हुआ था और बंगलादेश के रधानी कहा है धाका है और यहां के आपके प्राइम मिनिस्टर सेख हसीना है कोने सेख हसीना है और मैनमार के रधानी कहा है नेपादी और भुटान अभी हाली में मनोज मुकुन नर्वने जो हमारे थल से ना परमुक है वो मैनमार दौरे पर भी गये थे और वहां जाने के बाद इन्होंने भारत के एक पंडू भी सिंधू बीर जो पंडू भी है वो इसे लीज पर दिया गया है किसको आपको मैनमार में और सित्वे परियोग करेगा तो आए देखते हैं अगला प्रस्ट लेकर हाली में किस देश ने दुनिया का सबसे बड़ा जर्णगरना अभियान शुरू किया है तो यह चीन ने शुरू किया है चीन जो है वीशों में सरवाधिक जनसंख्या किस देश में है चीन में है और यह अपनी स सात्मी जनगरना की शुरूबात किया है और यह सात्मी जनगरना किया जाएगा डिजीटल माध्यम से किया जाया है और चाइना जो है ये डिजिटल मादम से सात्मी चनगरना कराएगा इसमें एक और अपसे ज्यादा लोक्या लेंगे भाग लेंगे इसलिए चार्चा में है क्योंकि सबसे बारा चनसंख्यावला देश चीन है और उसके बाद अपना भारत है चीन की राधानी जो है वो बीजिंग है चीन की रा जालधानी है बीजिंग और इसके सबसे बाला सहर है सबसे बाला सहर का नाम है आपको संगाई सबसे बाला सहर का नाम क्या है संगाई और सी जीन पिंग जो है यहां के आपको राश्ट पति हैं से जीन पिंग क्या है यहां के राश्ट पति हैं और आए देखते हैं भारत से भारत में पहली बार जन्गारना भारत में पहली बार जन्गारना 1842 इसमें शुरू हुआ था लॉड मेयो उसमें हमारे वाइसराय थे लॉड मेयो कौन थे लॉड मेयो लॉड मेयो के समय भारत में जन्गारना के शुरूआत हुआ लेकिन नियमित जनगर्ना की शुरूआ जो हुआ वो नियमित जनगर्ना वो हुआ अठारे सो एकासी में लॉड रीपन के समय और यहां भी जनगर्ना दसतस बरस के अंतराल पर होता है अभी तक 2011 में 2011 में 2015 जनगरना हो चुका है 2015 जनगरना 2011 में हुआ था भारत में 2015 जनगरना कब हुआ था 2011 में और फिर आगे कब होगा जनगरना तो 2021 में भारत में भी क्या होगा जनगरना हुआ और जनगरना जो है भारत में संग सुची का एक बिशाय होता है और केंद सरकार ही जनगरना करवाती है कौन करवाती है केंद सरकार ही जनगरना करवाती है तो आए देखते हैं अगला प्रस्ट यह चाइनल संबंदित कुछ जनकारी था जिसके बारे में अभी हमने चर्चा किया था तो अगला प्रस्ण है कि बीश्व का सबसे बड़ा पलास्टिक कच्रे का निर्माता अग देश कौन बन गया यानि पलास्टिक कच्रा का सबसे ज़्यादा भंडार किसके पास हो गया तो अमिर्का के पास हो गया किसके पास अमिर्का के जो है कच्रे निर्माता में देश में और इसकी राधानी कहा है, आपको बसी घटन DC में ही आपको जुरुवा बहन किसे कहा जरता है, IMF को और World Bank को, इनको हम लोगे जुरुवा बहन के नाम से जान्गते हैं, और दोनों का हिट्ड कौर्टर कहा है, बसी घटन DC यानि District of Columbia, आपको वर्ल्ड बैंक ही है इसका नाम इसको याद रखेंगे दोनों का हेड़ क्वाटर कहा है बासी गटन अब चीन से याद रखेंगे कार्बन उत्सर्जन में आनि सी यो टू बिश्व में सरवाधी कार्बन उत्सर्जन वाला देश कौन है तो चीन है पहले अस्थान पर है और इसका भाई जो है वो दूसरे अस्थान पर है जो देश जितना तेजी से विक्सित होता है उतना ज्यादा उद्योग लगाता है उद्योग लगाने से ज्यादा ज्यादा का होगा परदुसर होता है तो पहले अस्थान पर कौन है चाइना और दूसरे अस्थान पर उसका भाई अमिर्का है और तीसरे अस्थान पर एरोपियन संग है कौन है एरोपियन संग या दखेंगे एरोपियन संग में पहले आपको रजधानी है किसरी अस्थान पर यह है और भारत भी पीछे नहीं है यह चौथे अस्थान पर है भारत क्या है चौथे अस्थान पर है कार्बन उस्वर्जन में जबकि भारत जो है यह चौथे अस्थान पर है किस अस्थान पर है जबकि याद रखेंगे जपान यह दो वादा किया है कि आने वाले 2050 सब यह सुनिय कार्बन उस्वर्जन वाला देश बन जाएगा यानि काने की मतलब सुन्य कार्बन उस्वर्जन का मतलब होता है जितना कार्बन का यह मतलब उस्वर्जित करेगा उतना को का कर लेगा और सोसित कर लेगा तो यह बोला है कौन जपान और जपान की रधानी कहा है टोकियो है जो 2021 जुलाई मंत में यहां का सुरू होने वाल था लेकिन कोभी नाइटी ने कारण यह नहीं हो पाया और यहां हाली में यहां के परधान मंत्री बने हैं योसी हुड़ा सुंगा तो यह था कुछ महत्पूर करेंट अफेर्स जिसके बारे में हमने क्या किया चर्चा किया तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के सांथ थैंक्य हुआ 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 हुआ